पीएम मोदी ने मन की बात कारिकरम को किया संबोधित पीएम ने कहा जुलाई का महीना परेशानी से भरा रहा लेकिन आपदा में सामोहिक प्रयास की ताकत दिखाने से काम्याभी मिली देशवासियों से पीएम मोदी की अपील हर घर तिरंगा अभियान के तहट इस बार भी घर पर त्पहराएं तिरंगा बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने सुनी प्रभान मिंतरी मोदी की मन की बात यूज बूथ लेवल पर लोगों के साथ की बैठक मेरा बूथ सबसे मजबूत कारेक्रमकी की समिक्षा नांगलोई दंगे का अब नया वीडियो सामने आया दंगाईयों ने बस पर किया था पत्थराव एक घंटे तक उतपात मचाते रहे दंगाई दिल्ली के डांगलोई में सूरजमल स्टेडियम के पास बड़ी संख्या में दिखे पत्थर एलाके में केंद्र अद्रस्टैनिक बल भी तैनाथ विपक्षी सांसदों के मनिपुर दौरे का आज दूसा दिन सांसदों का प्रत्य निधी मंडल मनिपुर के राजजिपाल से भी मिला उने ग्यापन सौपा मनिपूर की राज्यपाल अनुसुया उईके से मुलाकात के बाद बोले कॉंग्रेस सांसद अधी रंजन चौधरी कहा मौका मिलते ही केंद्र पर दबाव बनाकर लोगों के मुद्दों को पेश करेंगे अर्जेटी सांसद मनुज्जा का बयान बोले मनिपूर के मुख्य मंतरी अपने बंगले तक ही सीम है कुछ समय के लिए राजपती शासन लगाया जाना चाहिए मनिपूर में उपद्रवियों को पहुँचाए जा रहे चीनी हत्यास उतनों के मताबिक म्यामार बॉर्डर से मनिपूर भेजे जाते हैं हत्यार दिल्ली के अकबर रोड इलाके में हिंदू सेना ने लगाए पोस्टर पोस्टर से विपक्ष पर हमला लिखा भरष्टा चार आफ इंडिया जम्मू कश्मीर के कुलगाम से लापता हुआ सेना का जवान घर से कुछी दूरी पर मिली कार सेना का सच आपरेशन जारी ईद के बाद से ही घर पर था मौजूद अलवर से पाकिस्तान गई अंजू पर उसके पती का बड़ा खुलासा जी नियू सिबोले अर्विंद अंजू ने फार दी डाली थी शादी की तमाम तस्वीरें घरवालों से जैपुर जाने की बात कही थी गिरफ्तारी के बाद जेल भेजा गया माफिया अतीक का वकील विजय मिश्रा तीन करूर की रंगदारी मामूने के केस में कल रात हुई थी गिरफ्तारी उमेशपाल मर्डर केस में भी साज़िश रचने का है आरो जमू कश्मीर के श्रीनगर से अलबदर का हाइब्रेड आतंग की गिरफ्तार भारी मात्रा में गोला बारूद बरामद किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिराक में था पुलवामा का रहने वाला अरफात इसरो ने एक बार फिर बनाया कीर्थिमान पीएसलवी सी फिफिटिसिक्स के जरीए एक साथ लॉंच किये सिंगापूर के साथ सेटलाइट दो सब्ता के अंदर दूसरा बड़ा रॉकेट मिशन पीएसलवी रॉकेट ने अठावन भी बार बड़ी औरान श्रीहरी कोटा अंतरिश केंद्र से की गई सेटलाइट की लॉंचिंग प्रत्वी की तस्वीरे लेगा ही सेटलाइट मिशन लॉंच होने के बाद इसरो चीफ एसस सोमनात ने टीम को दी बदाई बोले अगस्त में नए मिशन के साथ अंतरिश की नई उचाईयों कुछ होएगा इसरो महिला कॉंग्रेस कारिकर मिश्रा मिल हुए कमलनाथ कहा महिलाओं पर शूशन में नंबर बन है मध्यप्रदेश कॉंग्रेस के आदिवासी महा पंचायत पर ग्रह मंत्री नरुत्तम मिश्रा निसाभा निशाना बोले जिनकी नफरत पहचान है उनसे कॉंग्रेस खुलबा रही मौंबत की दुकान आज होगा राम जन्भूमी पत्मार्ग का घटन 24 जनवरी को दिव्य और भव्य गरब गरब में विराजबान होंगे राम लला गुजरात की मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने पाटन के शेक शंखिश्वर मंदिर में की पूजा पूजा अर्चना के बाद लिया अशिरवाद उत्तरप्रदेश की मुख्यमंत्री योगी आदे तनाथ ने लखनाओ में मुख्यमंत्री कमांड सेंटर और सीम डैशबूर्ट का किया उधगाटन अखिलेश यादर ने ट्वीट कर यूपी सरकार पर साभा निशाना ट्वीट में लिखा यूपी के अस्पतालों में एकस्पाइरी दवा बिलने की खबरें हैं जाच परक कही दवा ले गोवा हाटी में असम विधान सभा की नई इमारत का उधगाटन लोगसभा ध्यक्षुमा ओम बिल्ला ने किया उधगाटन उत्राखन बद्रिनाथ हाईवे फिर हुआ बंद बारिश के बाद बाबा आश्रम कर्ण प्रया के पास लैंड्सलाइड सड़क खोलने की कोशिश जारी श्री गंगा नगर में घंगर नदी का बांध तूटने से आई बार गाउं में खुसा बार का पानी दोसो बीगा से अधिक फस्ले की बार बार जमू कश्मीर के रामबन में तेज बारिश से हुआ लैंड्सलाइड चार घरों को पहुँचा नुकसान प्रभावेत लोगों को सुरक्षिट जगाउं पर भीजा गया आंधर प्रदेश के कोलेरू जील में बढ़ा जलस्तर गाउं की और जाने वाली सड़क से संपर टूटा गई करों में पकुसा बरसात का पानी विजेवाडा के प्रकाशन बैराज में जलस्तर बढ़ने से आसपास के गाउं में बार का खत्रा प्रशासन ने जारी की चिता बनी गुजरात में भारी बारिश से बढ़ा मच्छू बांग का पानी ड्रोन तस्वीरों में दिखाव बढ़ता जलसतर आसपास के इलाकों में अलर्ड जारी किया गया है तलंगाना के भद्राचलम में गुदाविनी नदी खत्रे के निशान से उपर बह रही है कई अलाकों में भरा पानी राहत और बचाव का अभियान जारी है अजमेर में तेज बारिश से धंसी सड़क मंदिर पहुँचने का रास्ता हुआ बाधे महराश्ट के पालगर में भारी बारिश से उफान पर नदी जान जोखिम में डाल कर नदी पार करते नजर आए लोग बागपत में बरसाथ के पानी से बरे गड़े में डूबने से दो बच्चों की मौत परिवार वालों का रो रोकर बुदा हाल 36 गड़ के राइपूर समीद बस्तर में बारिश देर से बारिश शुरू होने के बाद केसानों को पहुंची राहत धनबाद के कई अलाकों में जोरदार बारिश के बाद घरों में घुसा बारिश का पानी स्थानी ये लोगों ने लगाया नाले को अट्रिक्मन करने का आरोग मद्यप्रदेश के शेहडोल में तेज बहाव में बहे तीन यूग की अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली रसक्यो आपरेशन फिलाल जारी है दिल्ली के उद्यूग नगर में प्लास्टिक फैक्टरी में भीशन आग धूदू कर जली फैक्टरी पूरे इलाके में अफरा तफ्री गुजरात के शाही बाग में एक अस्पताल में लगी आग कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काभू पाया गया महराश्ट्र के ठाने में बस के इंजन में लगी आग आग बस में करीब पचास यात्री सवार थे सभी को सुरक्षित बाहर निकाला गया स्वतंत्रिता दिवस को लेकर तैयारियां जारी सूरत के एक अपड़ा व्यापारी को मिला पचास लाग ते रंगे ज़ंडे बनाने का आउडर उमान के मसकट में काम के पैसे न मिलने सिफंसे भारत के च्छे मजदूर सरकार से लगाई घर वापसी की गुहार नागलेंड के में जुमा गाउं में मनाया गया हस्तक शिल्प कला कातियोहार सांस के तेक कला की दिखी जलक 36 गड़ के राइपूर में नशा मुक्ती को लेकर विशेश अभियान मेराथ़न और जुमा का आयो जड़ कर नशे के खिलाफ किया गया लोगों को जाग रूप मतुरा में रेलवे ट्राक पर सेलफी लेना पड़ा महगा ट्रेन की चपेट में आने से चातर की मौत दहरादून में कोबरा के घर में घुसने से कॉलोनी में मचा हलकम पसाँ अपने दो छोटे बच्चों को काटा वन विभाग की टीम ने किया रस्क्यू बच्चों का इलाज जारी है बेगु सराय में शॉर्ट सर्किट से आग लगने से तीन दुकान जल कर हुई खाक लाखों का नुपसान दिल्ली के पंजाबी बाग में ट्रक ने कार को मारी टकर हादसे में एक इंस्पेक्टर की मौत दानापुर में ग्रामीडों ने यूवकों को जम कर पीटा यूवकों पर गाउं की छात्रा से छेड़ शानी कारों भागलपुर में सामजिक तत्पों ने काली मंदिर पर किया पत्राव मौके पर भारी संख्या में पुलिस तैनाथ यमना नगर में तीन बदमाशों ने एक व्यक्ती पर कीतावर तोड़ फाइरिंग बदमाश मौके से फराद आगरा में दो यूवकों ने बिहार की नावाल एक बच्ची को बनाया वंधग पुलिस ने घर पर शाबा मारकर बच्ची को रस्क्यू किया आजमगर्ड में लड़कियों को सेक्स रेकेट में धखेलने वालों को भबंडा फोर्ड पुलिस ने तीन आरूपियों को गिरफतार किया है अलवर में मामूली काहसुनी पर ट्रक ड्राइवर ने यूवक पर किया लोएगी रॉट से हमला यूवकों सौड़क पर घसीटा मौके से पर मौथ ड्राइवर फरार एटा में महिला ने दो बेटियों के साथ किया आत्महत्या मामले की जांच बिज्योटी है पलिस आगरा में ऑनलाइन ठगी करने वाले तीन आरोपी गिरफतार बीस चेक बुक समेच 17,000 रुपे बरामट 36 गड़ के पेंड़ा में कोई में गिरा भालू का बच्चा ग्रामीनों की मदद से बन में भागने उसे रस्क्यू किया चीन में तेज बारिश के बाद आई भाहिन का बाढ़ नदी का डाम टूपने से सड़कों पर वो आया सेला पानी में डूब गए कई इलाके चीन से बाढ़ की आई एरियल तस्वीरें चारों तरफ दिखा पानी ही पानी तूफान और बारिश से चीन के हाला अदबत से बत्तर हुए लोगों के घर में भरा कई फीट तक पानी छट पर रहने को मजबूर लो कैनड़ा में मौसम ने ली करवट तेज बारिश के साथ जब कर गिरे ओले रूस यूकरेन के बीच जंग हुई और तेज यूकरेन के ने मौसको पर किया ड्रोन से अटाक इलाके में मचा हर कम यूकरेनी ड्रोन हमले में सरकारी इमारतों को हुआ नफसान मौसको में दहशत में है लो मॉस्को में हमले पर लेकर रूस का दावा कहा यूकरेन ने एक साथ तीन ड्रोन से अटाक किया था कोई हताहत नहीं रूस ने यूकरेन के जपराजिया पर किया मिसाइल अटाक हमले में दो लोगों की मौत रूस ने नीप्रो पर किया हमलार रूसी रक्षा मंत्राले का दावा कमार्ड सेंटर को बनाया गया निशाना रूसी राश्पती पुतिन ने अफ्रीकी नेता और संग की बैठक राजनेतिक और आर्थिक साज्यदारी बढ़ाने पर हुई चर्चा रूस यूकरीन युद्र पर नरम पड़े राश्पती पुतिन के तेवर बोले अभी यूकरीन पर कारवाई नहीं की जाएगी तेज़ अफ्रीका के शान्ती प्रस्ताव पर पुतिन का बयान रूस ने यूकरीन से बाच्शीट से की नहीं किया इनका यूकरेन के राशपती जलन्सकी ने वाखमत के इलाकों का किया दौरा मौके पर तैनाज सेनिकों से की मलाकात रूस के नियंतरंड वाले दान्यास्क में गोली बारी कई घर और कारों को हुआ नुकसान किसी के हतात होने की ख़बर नहीं यूकरेन ने रूसी शहर पर मिसाइल से किया हमला यूकरेन के राशपती जलन्सकी ने करता के प्रदान म्हिंतरी से की मलाकात ग्लोबल फूट सेकेरिटी पर बात की अला निवाक जेल में मारे गई सैनिकों के परेजोनों का तूटा गुसा की उमें लोगों ने किया प्रदर्शन यूकरेन के सैनिकों को ट्रेनिंग दे रहा ब्रिटन दोब खाने और चालेंजर ट्रैंक चलाने की ट्रेनिंग बांगला देश में विपक्षी समर्थों ने किया प्रदर्शन पी-एम के खलाफ स्टीफे की माँ इसराइल के नयाएक सुधार कानून में कुछ बदलाव पर नेतनियाहूर राजी हुए एलाइन के बार भड़का लोगों का गुस्सा अमेरिका के सियेटल में हुई फाइरिंग हमले में पांच लोग घायल पेरू में सुतंतरता दिवस पर हुआ हंगामा सरकार विरोधी प्रशन कारियों ने कारिकरम वाले स्थल पर किया कूछ पुलिस के साथ जड़ा अमेरिका की उपराशपती कमला हरेस का रिपब्लिकन पार्टी पर हमला कहा गर्पार कानून के खिलाफ लोगों को भड़काया जा रहा है फ्रांस और चीन में आपसी सम्मन्द और हुए मजबूत दोनों देशों के बीच कही समझाते हैं कोलंबिया की राशपती का बेटा मनी लॉंडरिंग के केस में अरेस्ट कि रफतारी के बाद अपने पद से इस्तिफा दिया दूसरे बंडे मैच में टीम इंडिया की हार वेस्टन डीज ने भारत को 6 विकेट से दी शिकस्त पहले बल्ले बाजी करते हुए भारती टीम 181 रन पर हुई आल आउट जवाब में वेस्टन डीज 36 से ओवर में रन बना कर मैच जीता इंग्लेंड की तूफानी बैटिंग के सामने बैकफ़ट पर उस्टेलिया स्टोक्स की टीम के पास 377 रन की बढ़ात पोच राहुल दरवड का सूरी कमार यादव को अल्टिमेटम कहा मिल रहा है मौके का उठाएं लाब नहीं तो हो जाएंगे बाहर वेस्ट इंडीज के खिलाफ हार के बाद टीम इंडिया पर बरसे फैंस बोले विराट और रोहित के बिना नमबर दस की टीम से भी जितना मुश्किल है इंग्लाइंड के तेज गेंदबा स्टूर्ड ब्राट डिकिया सन्नियास का एलान औस्टिलिया के खलाब पांच में टेस्ट मैच की बाद क्रिकेट को कहेंगे अलविदा बेन स्टोक्स ने आइशिस के इतिहास में बनाया रेकॉर्ड आइशिस सीरीज में सबसे जबाच शक्के लगाने वाले बल्लेबास काबल प्रीमियर लीग में अफगानिस्तान के सदिकुल्ला अटल की धमाकेदार बल्लेबाजी एक ओवर में जड़े साथ शक्के 118 रंगी नाबात वारी